Hello everyone, I am Akash Gaur और आज मैं लेकर आया हूँ वीडियो। हम लोग डिस्कस करेंगे Heart से रिलेटेड जो डिसीज होती है उसकी मेडिकेशन के बारे में। Heart attack, दिल का दौरा, ये सारी चीज़ें इसमें कवर करेंगे। हृदय गति कम चल रही है, यानी कि हार्ट बीट कम चल रही है, ज़्यादा चल रही है, कौन सी दवाई दोगे, ठीक है, अचानक अटैक आ गया तो क्या दोगे, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। स्टार्ट करता हूँ। देखो, मैं कैटेगरी वाइज डिस्कस करूंगा, ठीक है, कि किस किस, जैसे कि Heart कैटेगरी के में अटैक आया तो अलग कैटेगरी के ड्रग्स है, दिल अगर आगे पीछे धड़क रहा है तो कुछ और कैटेगरी की ड्रग्स आती है, ठीक है। इस तरह से सबसे पहले आती है कार्डियक ग्लाइकोसाइडिक ड्रग। पहली जो कैटेगरी होती है गाइस, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ड्रग्स के कंपोजिशन, यूज, सारी चीजें बताऊंगा मैं, बहुत अच्छे से समझाने वाला हूं इस चीज को, ठीक है। कार्डियक ग्लाइकोसाइडिक ड्रग एक क्लास होती है, ये ड्रग्स की क्लास होती है। इसमें क्या होता है, इन दवाइयों में, इन दवाइयाँ कौन सी, कार्डियक ग्लाइकोसाइडिक ड्रग जो होती है, इनका इस्तेमाल Heart फेलियर और इरेगुलर हार्ट बीट के लिए किया जाता है। यानी कि किसी व्यक्ति को Heart फेलियर हो गया है या फिर किसी व्यक्ति को Heart फेलियर का क्या मतलब होता है, धड़कनें अपने आप बंद हो जाना, उसे Heart फेलियर कहते हैं। Heart फेलियर हो गया या फिर उसको जो धड़कनें हैं आगे पीछे चल रही है, यानी कि इरेगुलर हार्ट बीट है, तब देते हैं। ये दवाइयाँ Heart पंपिंग को नियंत्रित करती है, ठीक है। जो आपका Heart है उसकी पंपिंग को बढ़ाती है। मतलब बढ़ाने का मतलब ये है कि जो उसके Heart है वो पंप, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम की वजह से वो पंप नहीं कर पा रहा है तो उसको पंप करने में, उसको धड़कने में ये जो दवाइयाँ है वो मदद करती है, ठीक है, इंप्रूव करती है उसकी जो धड़कने की जो कैपेसिटी है उसको इंप्रूव करती है, ठीक है। तो गाइज पहली जो कैटेगरी बताई है मैंने, ग्लाइकोसाइडिक ड्रग जो बताई है, ग्लाइकोसाइडिक जो ड्रग होती है, ग्लाइकोसाइडिक ड्रग जो है ये Heart failure, irregular heart beat में इस्तेमाल की जाने वाली दवाइयाँ होती है, देख सकते हो आप लोग, ठीक है। अब आगे बढ़ता हूँ मैं यहाँ से, इसका स्क्रीनशॉट लो, दवाइयों के ऊपर स्विच करते हैं हम लोग। अब आती है पहली जो कार्डियक ग्लाइकोसाइडिक ड्रग में पहली जो आती है डिगॉक्सिन, बहुत फेमस है गाइस, मार्केट में मिल जाती है आपको, और ये Doctor के प्रिस्क्रिप्शन से ही दवाइयों का इस्तेमाल करना चाहिए, विदाउट Doctor प्रिस्क्रिप्शन किसी को भी दवाइयों का, इन दवाइयों को यूज करना ही नहीं है, ठीक है। डिगॉक्सिन एक Medicine होती है, ये आप देख सकते हो, डिगॉक्सिन डायग्राम देख लो, ये वाली इस तरह से जेनेरिक नाम से ही मिल जाती है। इसके डिगॉक्सिन 0.25 mg की ये टेबलेट आती है। इसका जो है गाइस ओरल सॉल्यूशन भी आता है, डिगॉक्सिन का ओरल सॉल्यूशन भी आता है पिलाने के लिए, ठीक है। डिगॉक्सिन होती है, ये कब देते हैं, डिगॉक्सिन को दिया जाता है एट्रियल फिब्रिलेशन। अब आप पूछोगे सर एट्रियल फिब्रिलेशन क्या होता है? यदि हृदय का ऊपरी भाग यानी कि जो एट्रियम है उसको अनियमित अनियमित अनियंत्रित रूप से धड़के, यानी कि उसका जो नियंत्रित ना रहे, समझो बात को, मैंने बोला एट्रियल फिब्रिलेशन, किसी व्यक्ति को एट्रियल फिब्रिलेशन हो गया, एक मिनट, पता कैसे करोगे एट्रियल फिब्रिलेशन हो गया? आप सिंपल बात है, कोई मरीज आया, उसको दिल का दौरा आपको लग रहा है कि यहाँ पे चेस्ट पेन हो रहा ही हो रहा है, तो आप क्या बोलोगे? ईसीजी करवा लो। ईसीजी पढ़ना मैंने बताया है, जाओ मेरी वीडियो देखो, ईसीजी की पूरी डिटेल हिंदी भाषा में बताइए। ईसीजी में मैंने बताया है एट्रियल फिब्रिलेशन किसको बोलते हैं, वो जो चलती है रे उसको कैसे देख के आप बता पाओगे व्यक्ति को एट्रियल फिब्रिलेशन हुआ है। एट्रियल फिब्रिलेशन का क्या मतलब होता है? एट्रियल फिब्रिलेशन का सिंपल मतलब होता है <clears throat> कि जो आपके हृदय के ऊपरी वाले भाग है, चार चैम्बर होते हैं, ऊपर वाले एट्रियम, नीचे वाले वेंट्रिकल। तो ऊपर वाले जो एट्रियम है, यदि वो एट्रियम अनियमित रूप से धड़क रहे, ठीक है, एट्रियम ज्यादा धड़क रहे, कम धड़क रहे, नीचे वाले वेंट्रिकल प्रॉपर है बट एट्रियम जल्दी धड़क रहे या लेट धड़क रहे, तो उसमें या हृदय हृदय के ऊपरी वाले भाग में एट्रियम वाले भाग जो होता है वो अनियमित रूप से धड़कता है, तब इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब इसका स्ट्रेट डोज अगर ऐसा देखने को मिलता है तो स्ट्रेट, जैसे ईसीजी करवाई तुरंत आपको पता लगा कि व्यक्ति को एट्रियल फिब्रिलेशन हो रहा है, तो स्ट्रेट डोज का मतलब है तुरंत दे देना व्यक्ति को, ठीक है। आईवी यदि आप इंजेक्शन फॉर्म लगाते हो, इंजेक्शन फॉर्म में आगे बताऊंगा, आठ से बारह एमसीजी पर केजी, पर मैं केजी के हिसाब से बता रहा हूँ, पचास किलो का मनुष्य तो पचास किलो में बारह का इंटू कर लो। अब देखो, या तो आठ एमसीजी दो, एमसीजी मतलब माइक्रोग्राम, एमसीजी दो आठ या बारह दो। अब ये आठ या बारह क्यों लिखा मैंने, इसलिए बोला आठ से बारह के बीच में देते हैं, आठ दे सकते हैं, ग्यारह दे सकते हैं, बारह दे सकते हैं, पर कब दे सकते हैं? मनुष्य की कंडीशन पे, उसकी एट्रियल फिब्रिलेशन की व्यवस्था के ऊपर कि उसने कितना धड़क रहा है, कितनी एबनॉर्मल है, Doctor ये सारी चीजें डिसाइड करता है, फिजिकली देखता है पेशेंट को, उसके बाद ही चीजें डिसाइडेड होती है। हम ऐसे नहीं बता सकते कि ये दे दो वो दे दो, ऐसे नहीं होता है। Medicine में, Medicine में पहले आप पेशेंट को देखना पड़ता है, उसकी फिजिकल स्थिति आपको देखनी पड़ती है, उसके बाद आपको Medicine देना पड़ती है, ठीक है। तो आईवी आठ से बारह एमजी तक दी जाती है, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं देते हैं, इससे कम भी नहीं देते, ये चीज ध्यान रखना। टैबलेट जो होती है, टैबलेट जो होती है दस से पंद्रह एमसीजी, दस से पंद्रह एमसीजी के आसपास दी जाती है टैबलेट फॉर्म इसका, और इसका सॉल्यूशन दस से पंद्रह एमसीजी, माइक्रोग्राम में आता है एमसीजी, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप कैलकुलेट कर लो, ठीक है। जैसे कि इस पे zero point twenty five M G लिखा हुआ है, तो एक एमसीजी में कितना एमजी, एक एमजी में कितना एमसीजी होता है सबको पता होना चाहिए, हंड्रेड एमसीजी होता है, ठीक है। तो उसके हिसाब से कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा, ड्रग कैलकुलेशन आना चाहिए आपको, ठीक है। तो ड्रग आप कैलकुलेट कर लो, जितना वजन है उतने वजन से इंटू कर लो आप, जितना बताया गया है, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो इसका, फिर आगे बढ़ता हूँ। तो याद रखना गाइस, डिगॉक्सिन टैबलेट है, डिगॉक्सिन के नाम से मिल जाती है, जेनरिक नेम से उसके टैबलेट आती है, इंजेक्शन आती है और सॉल्यूशन ओरली पीने का आता भी है, ठीक है। अब जो डिगॉक्सिन के इंजेक्शन आते हैं ना, हार्ट फेलियर, यदि हृदय की धड़कन खो दे, यदि कोई व्यक्ति अपनी हृदय की धड़कन खो रहा है, खो दी है उसने, धड़कन बहुत ही कम हो गई है, तब उसको तुरंत हम लोग क्या करते हैं, डिगॉक्सिन का इंजेक्शन दिया जाता है। डिगॉक्सिन का इंजेक्शन आईवी तुरंत स्ट्रेट डोज होता है दो सौ पचास एम जी, दो सौ पचास M C G, sorry M G नहीं, दो सौ पचास एम सी जी माइक्रोग्राम तुरंत व्यक्ति को दे देना होता है, ठीक है। अब इसमें वेट के अकॉर्डिंग नहीं कैलकुलेट करेंगे, स्ट्रेट डोज व्यक्ति को दिया जाता है 250 mg का, तुरंत व्यक्ति 250 mcg, मैं mg बोल रहा हूँ सॉरी, mcg माइक्रोग्राम में ये दिया जाता है। तुरंत डिगॉक्सिन का इंजेक्शन लगाया जाता है, उससे तुरंत ही रैपिडली उसकी जो हार्ट बीट है नियंत्रित होने लगती है। ठीक है गाइस, स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। अब आता हमारा anti arrhythmic drug. Anti arrhythmic drugs क्या होती है? वो Medicine, एंटी एरिथमेटिक मतलब होता है हृदय गति का अनियमित अनियंत्रित धड़कना, या तो ज्यादा या कम, ठीक है, अनियंत्रित अब जब धड़केगी ये दवाई, अब मैं बता रहा हूँ एंटी एरिथमेटिक ड्रग्स क्या होती है, वो दवाइयाँ के बारे में बता रहा हूँ। ये वो दवाइयाँ होती है जिनका इस्तेमाल हृदय गति को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। किसी व्यक्ति की हार्ट बीट ज्यादा धड़क रही है तो कम करने के लिए करेंगे, किसी की हृदय गति की कम ज्यादा कम हो रही है तो उसको बढ़ाने के लिए करेंगे। ठीक है गाइस, पहली जो आती है इस क्लास में Medicine वो होती है क्यूनिडीन। क्यूनिडीन के नाम से मार्केट में मिलती है, क्यूनिडीन सल्फेट होती है, 200 mg की ये गोली अवेलेबल रहती है। ठीक है गाइस, क्यूनिडीन सल्फेट, ठीक है, क्यूनिडीन सल्फेट याद रखना क्योंकि क्यूनिडीन के नाम से और भी मिल जाएगी आपको, क्यूनिडीन ग्लिसरल भी मिलती है, कुछ और भी मिलती है, बट क्यूनिडीन सल्फेट जो Medicine होती है वो हम एरिथमेटिक ड्रग्स में यूज करते हैं। और एरिथमेटिक ड्रग्स क्या होती है? वे दवाइयाँ जो कि हृदय गति को नियंत्रित करती हो। क्यूनिडीन होती है, ये कब यूज करते हैं? एट्रियल फिब्रिलेशन। अभी मैंने आपको थोड़ी देर बताया था कि यदि एट्रियम अनियंत्रित रूप से धड़कने लगे, उसकी जो धड़कन है अनियंत्रित अनियंत्रित उसकी धड़कन हो जाए, तब उसको हम लोग एट्रियल फिब्रिलेशन में यूज करते हैं। एक होता है वेंट्रिकल फिब्रिलेशन। वेंट्रिकल फिब्रिलेशन क्या होता है? अभी मैंने बताया Heart के चार चेंबर होते हैं, ऊपर वाले एट्रियम, नीचे वाले वेंट्रिकल। जब वो वेंट्रिकल वाले भाग है वो जो है वो अनियमित अनियंत्रित रूप से जब धड़केंगे, मैं पता नहीं आज क्या हो रहा मुझे, मैं अनियंत्रित को अनियंत्रित बोल रहा हूँ, उसको प्रोनाउंसिएशन नहीं कर पा रहा हूँ अनियंत्रित का हिंदी में, ठीक है, इसको एबनॉर्मल बोल सकते हैं हम लोग। एबनॉर्मल जो हार्ट बीट जो है, अभी एट्रियम के एबनॉर्मल हुआ, अब वेंट्रिकल, यानी कि एट्रियम और वेंट्रिकल दोनों के एबनॉर्मलिटी में, उनको एबनॉर्मलिटी धड़कने में, एबनॉर्मल धड़कने में हम लोग क्यूनिडीन का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। और इस, इस दवाई का जो डोज होता है ना गाइस, वो मैं ऐसे बता ही नहीं सकता, वो कंप्लीटली पेशेंट के ऊपर डिपेंड होता है, पेशेंट की क्या कंडीशन है, क्या वजन है, कैसा है कैसा नहीं है, उसको पुराने डिसीज क्या है, किस चीज़ से रिएक्शन है, किस चीज़ से एलर्जी, सारी चीज़ें इसमें देखनी पड़ती है। आरएक्स Doctor प्रिस्क्राइब रहती है, रेड लाइन जिसमें दवाइयाँ रहती है ना, याद रखना वो कंप्लीटली Doctor प्रिस्क्राइब Medicine होती है, ठीक है ना। ये जो होती है नोट, ये दवाई जो ये अब ये जो क्यूनिडीन है ना, इसको तीन से चार दिन से ज्यादा नहीं दिया जाता है, तीन दिन या ज्यादा से ज्यादा खींचोगे तो चार दिन, इससे ज्यादा इस दवाई को नहीं चलाया जाता है, ये चीज आप लोग ध्यान रखना। दो सौ एम जी की टैबलेट है क्यूनिडीन, ठीक है। डोज कंप्लीटली Doctor के ऊपर डिपेंड करता है कि Doctor कितना पेशेंट को सजेस्ट कर रहा है, ठीक है ना। तो एट्रियल फिब्रिलेशन और वेंट्रिकल फिब्रिलेशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर आगे बढ़ता हूँ।
अब आती है एंटी एरिथमेटिक ड्रग्स में कुछ और क्लासेस है ना, है तो वही क्लास बट कुछ और दवाइयाँ, जैसे कि प्रोकेनामाइड। प्रोकेनामाइड जो ड्रग होती है वेंट्रिकल ट्रेकिकार्डिया में इसका इस्तेमाल किया जाता है या हृदय गति को तुरंत ही नियंत्रित कर देती है। टेकीकार्डिया क्या होता है, जल्दी मुझे कमेंट करके बताओ, मैं आपको दो सेकंड का टाइम देता हूँ, जल्दी जल्दी वीडियो को रोको, कमेंट करो, मुझे कमेंट करके बताओ टेकीकार्डिया का मतलब क्या होता है, जल्दी। देखो मैं बता देता हूँ, वैसे तो आप पर आप लोग आपकी ईमानदारी से वीडियो को पॉज करके कमेंट करके जरूर बताना। टेकीकार्डिया का मतलब होता है हृदय गति का ज्यादा धड़कना। जब आपके हार्ट बीट है वो अनियंत्रित हो जाए, अनियंत्रित हो जाए और ज्यादा धड़कने लगे, ठीक है ना, एबनॉर्मल हो जाए और बहुत ज्यादा धड़कने लगे, जब हार्ट बीट बढ़ती है तब आप प्रोकेनामाइड जो ड्रग है इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका इंजेक्शन फॉर्म आता है, टैबलेट फॉर्म में भी मिलती है, ठीक है। वेंट्रिकल टेकीकार्डिया, वेंट्रिकल, अब वेंट्रिकल क्या होते हैं, एट्रियम और वेंट्रिकल। जब वेंट्रिकल बहुत ज्यादा धड़कने लगे, उनकी धड़कन बढ़े, तब आप लोग प्रोकेनामाइड ड्रग्स का यूज कर सकते हो। डोज एडल्ट में इसको 200 mg तुरंत दिया जाता है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना, 200 mg, 200 mg या 100 mg का आता है, इसको 200 mg उसको एकदम स्लो दिया जाता है। पहली चीज तो ये एकदम स्लो देते हैं, इसको डिसॉल्व करके भी दिया जाता है, ये चीज देखना। I am आई भी दोनों तरह से इसको यूज कर सकते हैं, बट ज्यादातर देखो सबका अपना अपना Doctor का एक तरीका होता है, उसके अकॉर्डिंग वो Treatment करता है। एक चीज ध्यान रखना, पहले एक मैटर हुआ था कि सर जो डाइक्लोफेनेक कंटेन है, डायनेपार जो इंजेक्शन होता है वो आईवी देते ही नहीं है, दे दोगे तो मरीज ही मर जाएगा, ऐसा नहीं होता है। आईवी डाइनोपार दिए, इसी तरह से इस Medicine को क्या होता है, Doctor अपने अकॉर्डिंग देखता है, पेशेंट के अकॉर्डिंग देता है। I am IV दोनों तरह से इंजेक्शन पे भी लिखा है, दोनों तरह से उसका, बट ज्यादातर मैंने जहां तक देखा है मेडिकेशन हॉस्पिटल्स में आईवी इसको एकदम स्लो डिसोल्व करके टेन मिनट के अंदर इस इंजेक्शन को दिया जाता है, जहां तक मुझे आ, मैंने देखा है मरीजों को देते हुए। बाकी अपने अकॉर्डिंग Doctor के अकॉर्डिंग रहता है, वो किस अकॉर्डिंग इसको देना चाहता है, ठीक है। वेंट्रिकल टेकीकार्डिया में इसको दिया जाता है। टेकीकार्डिया मतलब ज्यादा धड़कना, वेंट्रिकल्स का ज्यादा धड़कना, ठीक है। प्रोकेनामाइड ड्रग्स का नाम होता है, मार्केट में आपको किसी भी नाम से मिलेगा उससे मतलब नहीं है, बट आप क्या है इसका ड्रग कंपोजिशन हमेशा जो जो डॉक्टर्स वगैरह जो माइंड में रखते हैं ना, कभी भी याद रखना दवाई का नाम नहीं लिखते, दवाई का ड्रग्स लिखते, उस ड्रग्स के नाम से आप कोई सी भी मेडिकेशन ले सकते हो, ठीक है। दो सौ एम जी के नाम से, दो सौ एम जी इसको तुरंत दिया जाता है मरीज को। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। ये जो है ना ये 100 एम जी पर एम एल, ये शायद कितने एम एल का है देखना पड़ेगा गाइस, एग्जैक्टली मुझे नहीं पता है, बट ये 100 एम जी पर एम एल, एक एम एल के अंदर 100 एम जी होता है इसकी ड्रग में, ठीक है।
अब देखो नेक्स्ट जो आती है हमारी एंटी अरिथमेटिक, उसी क्लास की ड्रग है बट दूसरी कौन सी, ये होती है आपकी डाइजोपायरामाइड, ठीक है। डाइजोपाइ, ये डाइजोपाम वगैरह नहीं है, वो सेडेटिव दवाई है कि वो डाइजोपाम अलग होती है, डाइजोपायरामाइड है, ठीक है। ये टेकीकार्डिया में इस्तेमाल, टेकीकार्डिया सब लोग को पता है अब तो कि भैया जब हृदय धड़कन, अब हमको पता नहीं है यदि उसके हार्ट बीट हमने चेक किया तुरंत हार्ट बीट बहुत ज्यादा धड़क रही है, तो उसकी बहुत ज्यादा हार्ट बीट को नियंत्रित करने के लिए हम लोग तुरंत कौन से देते हैं, डाइजोपायरामाइड, ठीक है। जो पहले बताई थी वो स्पेशल वेंट्रिकल के टेकीकार्डिया के लिए थी, है ना। ये हम लोग टेकीकार्डिया यानी कि Heart ज्यादा धड़के तब दे सकते हैं, ठीक है। ये हृदय गति को तुरंत ही नियंत्रित कर या हृदय गति को नियंत्रित कर देता है, बट तुरंत नहीं करता है, थोड़ा टाइम लेता है, ठीक है। एडल्ट्स में 300 सौ M G Q twelve H हर 12 घंटे में, याद रखना 12 घंटे में हम लोग को 300 एम जी टैबलेट ये देना होती है। अब जैसे कि 100 एम जी की है, 100 एम जी के अकॉर्डिंग आप डिवाइड कर लो डोज कैसे होता है, ठीक है। और जिको डोज तो कंप्लीटली Doctor पे डिपेंड रहता है कितना देना है कितना नहीं देना है। और आप भी ये चीज़ ध्यान रखो, पहले पेशेंट को देखो क्या कंडीशन है क्या नहीं है, उसको क्या प्रॉब्लम है, उसके अकॉर्डिंग उसको डोज देना चाहिए। बट तीन सौ एम जी क्यू बारह, बारह घंटे में एक बार स्ट्रेट डोज दिया जाता है, इसके बाद कम, इसके बाद जो है फिर थोड़ा कम कर दिया जाता है, ठीक है। डाइसोपायरामाइड होती है, टेकीकार्डिया में यूज होती है, स्क्रीनशॉट ले लो। और ये एंटी अरिथमेटिक ड्रग्स क्लास की दवाई होती है। नेक्स्ट आती है एंटी अरिथमेटिक क्लास की ड्रग्स जो दूसरी होती है वो होती है प्रोफेनाजोन। अब ये प्रोफेनाजोन भी बहुत ज्यादा यूज होती है गाइस, ठीक है ना। टेकीकार्डिया में इसका इस्तेमाल किया जाता है, जब हार्ट बीट ज्यादा बढ़े तभी इसका इस्तेमाल करते हैं, या यह हृदय गति को नियंत्रित कर देती है दवाई, ठीक है। एडल्ट में 150 M G Q eight H straight dose यानी कि तुरंत फर्स्ट डे इतना देना है, अगेन सेकंड डे से इसको थोड़ा कम कर देते हैं, क्यू ट्वेल्व एच कर देते हैं, यानी कि 12 घंटे में देना होती है। अभी इसको स्ट्रेट डोज में आप एडल्ट को 150 एम जी देते हैं, उसके बाद धीरे धीरे इसको कम कर देते हैं। और याद रखना स्ट्रेट डोज जो दिया जाता है उसके अकॉर्डिंग पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग स्ट्रेट डोज का डिसाइडेड होता है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट जो आती है एंटी अरिथमेटिक क्लास की ड्रग्स होती है वो होती है एमियोडेरोन। एमियोडेरोन जो होती है, एमियोडेरोन बहुत बहुत इन सब दवाइयों से ज्यादा फेमस एमियोड्रोन है। अब मार्केट में आपने देखी होगी, अगर आप Hospital में जॉब करते हो तो अपने आपको पता होगा। एमियोड्रोन जो होती है टेकीकार्डिया में इस्तेमाल की जाती है, हृदय गति को तुरंत नियंत्रित कर दे। एडल्ट में 150 एम जी दी जाती है, ये इंजेक्शन फॉर्म में भी आती है, इंजेक्टेबल फॉर्म में भी आती है, और एमड्रोन, एमड्रोन हंड्रेड एम जी ये ना टैबलेट फॉर्म में भी आती है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना आप लोग, ठीक है, दोनों फॉर्म में अवेलेबल हो जाती है, ठीक है। एमियोड्रोन इंपॉर्टेंट मेडिकेशन है, ज्यादातर Doctor इसी को यूज करते हैं। और एमड्रोन बहुत फेमस ब्रांड है, एमड्रोन के नाम से हंड्रेड एम जी के नाम से मिलती है। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूं मैं।
अब आती है एंटी एंजाइनल ड्रग। अब ये ना तो एंजाइटी से संबंधित है ना ही एंजाइम से संबंधित है, ये कुछ और चीजें मैं बताता हूं आपको। एंटी एंजाइनल ड्रग होती है, इन दवाइयों का इस्तेमाल एंजाइना प्रो, एंजाइना पेक्टोरिस में किया जाता है। अब ये एंजाइना पेक्टोरिस ये एक प्रकार का अटैक होता है गाइस, ठीक है, समझिएगा, मैं आपको बताऊंगा पूरी डिटेल से। यह एक ऐसी अवस्था होती है, एंजाइना पेक्टोरिस क्या होता है मैं वो बता रहा हूँ। एंजाइना एंटी एंजाइनल ड्रग तो वो होती है जो एंजाइना पेक्टोरिस से बचाती है, पर ये एंजाइना पेक्टोरिस क्या होती है, यह एक ऐसी अवस्था होती है जिसमें हृदय पर पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती और वह उसका प्रभाव भी कम हो जाता है। एक बार ये डायग्राम देख लो आप लोग, देखो ये Heart है, Heart के ऊपर की जो वॉल, Heart के जो ऊपर वाला सरफेस है उसको भी ऑक्सीजन चाहिए, पर Heart पे ब्लड सप्लाइंग नहीं होगी, ऑक्सीजन प्रॉपरली नहीं पहुंच पाएगी, तो एक अटैक आता है, ठीक है। उस अटैक को बोलते हैं एंजाइना अटैक। किसी व्यक्ति को क्या हुआ, तुरंत ही, किसी व्यक्ति को क्या हुआ, तुरंत ही यहाँ पे दर्द हुआ, दर्द हुआ वो गिर गया और तुरंत Hospital ले गए, मेडिकेशन दिया, वो थोड़ी देर में रिकवरी हो गई। Doctor ने बोला एंजाइना अटैक था। एंजाइना अटैक क्या होता है, जैसे कि कभी-कभी जिम करते हुए क्या हुआ, किसी जिम करते करते बेहोश हो गया, अटैक आ गया, तो वो जो अटैक होता है एंजाइना अटैक। देखो वो वो वाला अटैक भी आ सकता है, दो आर्टेरियल अटैक हो सकता है, ठीक है, वो दूसरा, पर जो एंजाइना अटैक होता है एकदम व्यक्ति को दर्द होता है, दिल के दौरे जैसे लगता है, एकदम गिर पड़ जाता है, Hospital ले जाते हैं क्या कि उसके Heart पे ब्लड की जो सप्लाइंग है वो थोड़ी कम है, ऑक्सीजन कम है, उसे एंटी एंजाइनल, उस सही करने वाली दवाई को एंटी एंजाइनल ड्रग कहते हैं। इसमें जो नेक्स्ट चीज है एंजाइनल अटैक कहते हैं उसको, ठीक है। ऐसा होने पर, ऐसा होने पर मरीज की छाती में तेज दर्द होता है और वह बेहोश होकर गिर पड़ता है। तेज दर्द होता है और बेहोश होकर गिर पड़ता है तुरंत ही। कोज यानी कि कब हो सकता है गाइस, योगा वगैरह करते हो ना तब हो सकता है, या फिर आप जिम वगैरह करते हो तब आपको देखने को मिल सकता है। प्ले खेलते समय आप दौड़ते हो, रनिंग करते हो, या फिर कोई हाई पहाड़ी वाले एरिया पे जाते हो जहाँ पे आपको ऑक्सीजन थोड़ी कम मिल पाती, वहां पे भी एंजाइना अटैक आपको देखने को मिलेगा। तो guys angina attack, anginal anti anginal drug के बारे में तो अभी मैं आपको बताऊंगा ही सही, बाकी ये आप समझ लो, स्क्रीनशॉट ले लो, शांत बैठ के एक बार इसको पढ़ लेना, सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। जल्दी ले लो स्क्रीनशॉट। अब देखो एंटी एंजाइनल ड्रग में सबसे पहली जो आती है वो होती है ग्लिसरेल ट्राइनाइट्रेट। नाइट्रेट क्लास की जो ड्रग्स होती है वो ही इसके लिए इस्तेमाल की जाती है। नाइट्रेट क्या होती है, डोज कितना देना होता है, 0.5 mg Q6H, ये स्ट्रेट फर्स्ट डे पहले दिन आपको ये देना है, कितना, हर छह घंटे में 0.5 mg, उसके बाद 0.5 mg Q8 कर दी जाती है, यानी कि आठ घंटे में एक बार कर दी जाती है, ठीक है, नेक्स्ट डे से, ठीक है।
इंपॉर्टेंट, ये दवाई का असर ज्यादा समय नहीं रहता है। अब आपने ये जो ग्लिसरेल ट्राइनाइट्रेट लिए ना, थोड़ी देर असर रहता है और उसके बाद इसका असर खत्म हो जाता है, यानी कि लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती। इसका ध्यान रखना, मैं लॉन्ग लास्टिंग दवाई भी आपको आगे बताने वाला हूँ। ये बहुत, ये भी यूज की जाती है, वैसे लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती है और ग्लिसरेल ट्राइनाइट्रेट के नाम से मार्केट में मिलती है, ये चीज ध्यान रखना आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लो। नेक्स्ट जो आती है हमारी एंटी एंजाइनल ड्रग में आती है आइसोसोरबाइड, आइसोसोरबाइड डाइनाइट्रेट। ये दवाई होती है जो पांच M G Q eight H के अकॉर्डिंग, यानी कि आठ घंटे में दी जाती है दवाई। इंपॉर्टेंट, ये दवाई का असर लंबे समय तक रहता है, ठीक है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात की ये सबलिंगुअल यानी कि जुबान के नीचे जैसे ही रखेंगे वैसे पिघल जाती है। देखो सबलिंगुअल ऐसा नहीं, ज-, जरूरी नहीं है जुबान के आप नीचे ही रखो, ये तो एक प्रोसीजर है कि जुबान के नीचे रख के आपको ना, आप माउथ में भी रखोगे, माउथ में अपने आप को डिजोल्व हो जाएगी और आपके बॉडी में माउथ से, याद रखना माउथ से ही एब्जॉर्प्शन चालू हो जाता है, इस चीज का आप लोग ध्यान रखना। तो जैसे मुंह में रखेंगे एब्जॉर्ब, तुरंत एब्जॉर्ब होने लग जाएगी वो, ठीक है। तो सबलिंगुअल इस टेबलेट को दिया जाता है, डिजोल्व हो जाती है माउथ में रखते से, है ना। जैसे कि डोज इसका है पांच एम जी क्यू एट, वैसे Doctor के अकॉर्डिंग ही डिसाइडेड रहता है कितना देना है कितना नहीं देना है, ठीक है। आइसोसोरबाइड डाइनाइट्रेट के नाम से। तो गाइज ये थे कुछ anti anginal drug. Thank you for watching आपका अपना Indian Medical Lecture. गाइज इतनी चीजें आपको समझ में आई होगी। एक विशिष्ट, अ, स्पेशल क्लास और लेने वाला हूं मैं Heart attack की, कितने प्रकार होते हैं, कितने दिल के दौरे होते हैं और उनमें स्पेशल Medicine क्या दी जाती है। ये तो एक Heart disease के बारे में बेसिक चीजें मैंने बताई है, डिटेल वीडियो एक और आ जाएगी। Thank you for watching guys, आपका अपना Indian Medical Lecture.